Hello guys, स्वागत करते हैं आज का आपकी एक और नई और ताज़ा वीडियो में। तो गाइज आज का मैच खेला जाने वाला है GT vs LSG के बीच। इससे पहले मैं आगे बढ़ने से पहले आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देता चलो, जो कि शुरू में इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, आप उसको ज़रूर अवश्य सारी की सारी पढ़ ले। तो चलो गाइज आज हम बात करने वाले हैं LSG vs GT के बारे में। ये सारा का सारा ग्रह फल राशि और ग्रहों के अनुसार है, ज्योतिष पे डिपेंड करता है। तो चलो हम शुरुआत कर लेते हैं आज के मैच में। सबसे पहले हम बात करेंगे जीटी की। आपको आज के दिन जीटी की तरफ से किस खिलाड़ी का अच्छा प्रदर्शन देखने को मिलेगा? आज के दिन जीटी की तरफ से आपको शुभमन गिल, शुभमन गिल के लगभग आज के दिन पक्का नहीं पता, दोनों साइड के चांस बने हुए हैं इनके चलने और न चलने के, लेकिन जिनका पक्का पता है आज उनके मैं बता देता हूँ। आज का पक्का मुझे लगभग विजय शंकर का लग रहा है, राशियों के हिसाब से विजय शंकर और बॉलिंग में आपको जोश लिटल, विजय शंकर, ये दो खिलाड़ी तो लग रहा अच्छा करेंगे ही। इसी के साथ साथ इनके एक और बॉलर हैं वो भी अच्छा करेंगे, वो हैं अल्जारी जोसेफ। अल्जारी जोसेफ का भी आज के दिन लगभग अगर इनकी एलएसजी ने पहले, अगर जीटी ने पहले बॉलिंग की और एलएसजी जीटी ने, हाँ अगर जीटी ने पहले बैटिंग करी और एलएसजी ने पहले बॉलिंग करी तो अगले मैच में अल्जारी जोसेफ बहुत ही अच्छा खेलेंगे, क्योंकि ज्यों ज्यों जितनी देर में जितने दिन आज का चला जाएगा, जितने रात होते जाएगी, उतना ही अच्छा प्रदर्शन करेंगे अल्जारी जोसेफ। आज के दिन अल्जारी जोसेफ अगर बाद में बॉलिंग आई जीटी की तो अल्जारी जोसेफ का प्रदर्शन बहुत ही अच्छा रहेगा आज के इस मैच में अल्जारी जोसेफ का। तो चलो हम बात कर लेते हैं अगली टीम के बारे में, वो है एलएसजी। आपको एलएसजी की तरफ से अच्छे खेल, तो आज के दिन एलएसजी की तरफ से आपको एम स्टोइनिस का बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन देखने को मिलेगा। और इसी के साथ साथ केएल राहुल का भी आज के दिन अगर इनकी बाद में बैटिंग आई जीटी के बाद में तो इनका भी आज के दिन अवश्य ही केएल राहुल का मध्य से ज़्यादा का प्रदर्शन देखने को मिलेगा। केएल राहुल और एम स्टोइनिस का आज के दिन बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन देखने को मिलेगा आज के दिन। इसी के साथ साथ आज के दिन अवेश खान का भी मध्य से ज़्यादा के आंकड़े बने हुए हैं अवेश खान के। अगर आज के मैच में जयदेव उनादकट खेलें तो जयदेव उनादकट का भी आज के दिन बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन होगा अपनी टीम के लिए जयदेव उनादकट का। इसी के साथ साथ आज के दिन रवि बिश्नोई का भी लगभग मध्य से ज़्यादा का प्रदर्शन रहेगा, मध्य के आसपास आज के दिन ये विकेट लगता है अवश्य लेंगे। रवि बिश्नोई का भी आज के दिन बढ़िया प्रदर्शन रहेगा अपनी टीम के लिए। तो चलो अब हम बात कर लेते हैं दूसरी टीम के बारे में कि आपको आज के दिन किस किस खिलाड़ी का ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं देखने को मिलेगा जीटी की तरफ से। आपको आज के दिन रिद्धिमान साहा लगभग ज़्यादा अच्छा नहीं करके जा पाएंगे, आज के दिन ये जल्दी आउट हो जाएंगे रिद्धिमान साहा। इसी के साथ साथ चलो अब हम दूसरी टीम के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइज आपको एलएसजी की तरफ से आपको निकोलस पूरन का ऐसा ऐसा लग रहा है कि इनका भी आज के दिन मध्य से कम का प्रदर्शन रहेगा, इनका भी आज के दिन ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं रहेगा, ये भी आज के दिन जल्दी आउट हो जाएंगे निकोलस पूरन। तो गाइज आज के दिन लगभग मैच जीतने की संभावना ज़्यादा एलएसजी की बनी हुई है राशि और ग्रहों के अनुसार। तो इसी के साथ साथ गाइज तो गाइस आज के दिन राशि और ग्रहों के अनुसार मैच जीतने की संभावना LSG की बनी हुई है। और इसी के साथ साथ मैं आपको बताना भूल गया कि आज के दिन के मायर्स का तो नहीं पता, लेकिन आज के दिन हार्दिक पांड्या का ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस लगभग मध्य का परफॉर्मेंस रहेगा, ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। इसी के साथ साथ गाइस आज के लिए इतना ही। चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, धन्यवाद।
वीडियो को भी शेयर कर देना।
क्या बोला तूने?
तो इसी के साथ साथ आज के दिन कुणाल पांड्या का भी लगभग अच्छा प्रदर्शन रहेगा, मध्य से ज़्यादा का। चैनल को लाइक कर देना, कर देना, धन्यवाद।